अभी मैं पर्यटन विभाग के प्रधान सचिव के दफ्तर के बाहर खड़ा हूँ। एक बोर्ड देख लीजिए, आपको अंदाज़ा लग जाएगा, उदय सिंह कुमावत, ये आईएएस हैं, प्रधान सचिव हैं पर्यटन विभाग के। अब इनका तबादला हो गया है, स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव बना दिए गए हैं। ये सबके जहन में सवाल उठ रहा है कि आपदा की इस घड़ी में आखिर क्या ज़रूरत पड़ी प्रधान सचिव को हटाने की या बदलने की। तो संजय कुमार जो स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव थे उनको हटा दिया गया है, उनको यहाँ भेज दिया गया है पर्यटन विभाग में, और यहाँ जो काम कर रहे थे सचिव उदय सिंह कुमावत उनको स्वास्थ्य विभाग में भेज दिया गया है। तो हमने आपको दिखाई तस्वीर कि स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव दफ्तर में नहीं थे, लंच लेने के लिए घर गए थे, जबकि संजय कुमार जब प्रधान सचिव होते थे वहाँ तो लंच भी दफ्तर में ही लेते थे, यानी सुबह नौ बजे दफ्तर आते थे और रात में नौ बजे घर जाते थे। लेकिन नए साहब आए हैं, उसके साथ ही काम करने का तरीका बदल गया है। साहब दफ्तर आए, ज़रूर ज्वाइन कर लिया, लेकिन लंच पर निकल गए। तो स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव का दफ्तर खाली मिला, आपको हम दिखा चुके हैं तस्वीर। अब संजय कुमार का यहाँ हुआ है तबादला, लेकिन वो दफ्तर नहीं आए हैं, ज्वाइन ही नहीं किया है। करेंगे भी कहाँ? स्वास्थ्य विभाग में इतना काम था, आपदा की घड़ी में स्वास्थ्य विभाग में रहकर वो बड़ा काम कर रहे थे, और ऐसे में उनको पनिशमेंट पोस्टिंग मिल गया, यानी पर्यटन विभाग भेज दिया गया, जहां कोई कोरोना काल में कोई काम ही नहीं है। लॉकडाउन में आपको पता है पूरे देश में लॉकडाउन चल रहा है, ऐसे में भला पर्यटन विभाग में क्या काम होगा। तो तबादला हो गया, पर्यटन विभाग के प्रधान सचिव उनको बना दिया गया, लेकिन काम तो है नहीं, इसलिए उन्होंने अभी ज्वाइन भी नहीं किया है, दफ्तर भी नहीं आए हैं। हो सकता है कि लंबी छुट्टी पर जाएं, क्योंकि उन्हें दुख जरूर होगा कि अच्छा काम कर रहे थे और फिर भी उनको हटा दिया गया। क्यों हटाया गया, इसके पीछे क्या राजनीति है, इसको लेकर राजनीतिक गलियारे में अटकलों का बाजार गर्म है। लेकिन स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे मीडिया के सामने बिल्कुल इस सवाल का जवाब देने को तैयार नहीं है। वो चाहते ही नहीं है कि कोई मीडिया वाला उनके प्रधान सचिव के तबादले से जुड़ी हुई खबर पूछे, क्योंकि कहा यही जा रहा है कि मंत्री और स्वास्थ्य सचिव के बीच बन नहीं रही थी और मंत्री की शिकायत के बाद ही उनको प्रधान सचिव के पद से हटा दिया गया। प्रधान सचिव आते हैं जाते हैं, तबादला होता रहता है, सरकारी प्रक्रिया है, लेकिन आपदा काल में जो अफसर बहुत अच्छा काम कर रहा हो उसका तबादला कोई सामान्य बात नहीं कही जा सकती है। क्या नए साहब ज्वाइन किए?
अभी यहाँ स्टेप।
हाँ?
नहीं सर।
नए साहब?
नहीं सर।
अच्छा, पहले वाला साहब यहाँ कब बजे, कितने बजे अफसर रहा?
कल शाम को छः बजे आए थे सर।
पहले वाले साहब शाम को छः बजे आए।
जी सर। जी जी।
और गए कब?
बीस मिनट के बाद चले गए थे, बीस पच्चीस मिनट के बाद।
वो दफ्तर में बीस पच्चीस मिनट ही बैठते थे।
नहीं नहीं।
आप बोले कि छः बजे शाम में आए थे।
तो वो चल चले गए थे उधर लगता है आईजीएमएस की तरफ।
हाँ, नहीं नहीं, वो पहले वाले नहीं, ये करे उदय सिंह कुमावत।
हाँ हाँ।
तो उनका तो तबादला आज हुआ है ना?
कल हुआ।
कल हुआ था ना सर।
तो कल दफ्तर में यहाँ नहीं आए थे सुबह में?
हाँ बारह एक बजे एक बजे तो बैठ के गए हैं सर।
तो आप कितने बजे आते थे, कितने बजे जाते थे?
दस बजे।
जाते कब कितने बजे?
एक बजे।
एक बजे। दस बजे आते थे, एक बजे लंच पर चले जाते थे, फिर कब आते थे?
तीन बजे।
फिर कब जाते थे? पाँच बजे।
ये हाँ पाँच बजे पाँच साढ़े पाँच।
तो दस बजे आते थे, एक बजे लंच पर जाते थे, फिर तीन बजे आते थे, पाँच बजे घर चले जाते थे। ये है उनका ड्यूटी रिकॉर्ड। तो अब चले गए हैं स्वास्थ्य महकमा में, जहां पर 24 घंटे काम करना पड़ेगा, seven into twenty four hours. कैसे संभालेंगे विभाग को, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन संजय कुमार जो 12 घंटे काम करते थे, उन्होंने योगदान ही नहीं दिया है नए दफ्तर में, क्योंकि यहाँ कोई काम ही नहीं है। वो कब ज्वाइन करेंगे, कब पर्यटन विभाग की बागडोर संभालेंगे, ये भी आने वाला वक्त ही बताएगा।